तो जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों gds यानी कि gramin dak sevak की नई भर्ती का इंतजार करने वाले लाखों हजारों छात्रों के लिए आज का जो वीडियो है ये बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल होने वाला है, बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। इसलिए वीडियो की शुरुआत में ही मैं आप सभी लोगों से कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को आप लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। देखिए, अभी कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था gds के आने वाली नई भर्ती के रिगार्डिंग में। उसमें आप पोस्ट प्रेफरेंस किस प्रकार से दे सकते हैं जिससे कि अगर आपके कम परसेंट मार्क्स हैं हाई स्कूल में तो भी आपका सिलेक्शन यहां पर हो सकता है। दोस्तों, उस वीडियो के कमेंट सेक्शन में काफ़ी सारे बच्चे ऐसे थे जो कि तरह तरह के सवाल पूछ रहे थे, जो सवाल मैंने यहाँ पर लिख रखे हैं जिसका जवाब मैं बारी बारी से दूंगा। जैसे कि सर ये बताइए, gds के आने वाली नई भर्ती में इस बार कंप्यूटर सर्टिफिकेट लगेगा कि नहीं लगेगा? मेरे पास triple C, DCA, O level या फिर टैली का सर्टिफिकेट है तो वो मान्य होगा कि नहीं मान्य होगा? उसके अलावा एक राज्य का जो कैंडिडेट है वो दूसरे स्टेट से फॉर्म को अप्लाई कर सकता है कि नहीं अप्लाई कर सकता है? कोविड नाइन्टीन के टाइम पर जो बच्चे प्रमोट किए गए थे उन स्टूडेंट को यहाँ पर सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा? वे gds की नई भर्ती में फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे कि नहीं अप्लाई कर पाएंगे? सर मेरे इतने कम परसेंट मार्क्स हैं, मुझे किस स्टेट से किस सर्कल से अप्लाई करना चाहिए जिससे कि मेरा सिलेक्शन हो सकता है? दोस्तों सारे सवालों का जवाब जो है आज की इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो को आप लोग बिल्कुल अंत तक वॉच कीजिएगा। और चैनल पर भी अगर आप सभी लोग पहली बार या फिर नए हो ना तो प्लीज़ यार चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा इसी प्रकार के गवर्नमेंट जॉब के मोर अपडेट के लिए। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि भारतीय dak Vibhag यानी कि gds में जो नई भर्ती आने वाली है लगभग लगभग सैंतीस हजार पाँच सौ से लेकर के चालीस हजार पदों के बीच में gds की नई भर्ती आपको देखने को मिलेगा। जिसका नोटिफिकेशन की अगर मैं बात करूंगा ना, यहां पर मैं लिख दे रहा हूं, नोटिफिकेशन की अगर मैं बात करूंगा तो बारह जून से लेकर के पंद्रह जून के बीच में आपको इस gds की नई भर्ती का नोटिफिकेशन आपको हर हाल में देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद ऑनलाइन आवेदन कभी भी स्टार्ट हो सकता है, यानी कि पंद्रह जून के बाद में आपको जो है gds की इस नई भर्ती में ऑनलाइन आवेदन पूरी तरीके से स्टार्ट हो जाएगा। इसलिए अभी से मैं आप सभी लोगों से कह रहा हूं कि अभी लोग अगर आप कमर नहीं कसे हो तो अपना कमर कस लीजिए, पूरी तरीके से तैयारी बना लीजिए कि मेरे पास क्या-क्या सर्टिफिकेट होने चाहिए, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जो कि gds की आने वाली नई भर्ती में अप्लाई करते टाइम लगेगा और डीवी के टाइम पे भी ये सारे डॉक्यूमेंट्स देखे जाएंगे, ठीक है ना। तो सबसे पहला सवाल ये था बच्चों का कि सर ये बताइए कंप्यूटर सर्टिफिकेट लगेगा कि नहीं लगेगा। तो दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि पिछली बार क्या हुआ था कि कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं लगा था, लेकिन इस बार gds की आने वाली नई भर्ती में कंप्यूटर सर्टिफिकेट आपका लगेगा। इसलिए अगर आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट नहीं है तो बनवा लीजिएगा। और यहाँ पर आपके पास अगर triple C, D C A, O level या फिर टैली का सर्टिफिकेट है तो पूरी तरीके से मान्य होगा, किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं है। देखिए इसमें क्राइटेरिया ये बताया जाता है ना कि मिनिमम आपका 90 डेज से ऊपर का सर्टिफिकेट होना चाहिए तो आपका चल जाएगा। यानी कि इसके समकक्ष में कोई और भी सर्टिफिकेट अगर आपके पास है ना तो वो मान्य होगा, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नब्बे दिन से ऊपर का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है ना। उसके अलावा दूसरा सवाल यह है बच्चों का कि सर ये बताइए अभी मेरा उम्र जो है साढ़े सत्रह साल हुआ है, मैं अप्लाई कर पाऊंगा या अप्लाई कर पाऊंगी कि नहीं अप्लाई कर पाऊंगा।
तो दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता देना चाहता हूँ, देखिए आप मेल हो चाहे फीमेल हो, अगर आपका मिनिमम एज 18 साल नहीं होता है तब तक आप फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाओगे। लेकिन ये कैसे पता चलेगा कि आपका मिनिमम एज 18 साल हुआ है कि नहीं हुआ है? देखिए जब भारतीय dak_vibhag की gds की आने वाली नई भर्ती में इसका नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा ना, तो उसमें एक दिया जाएगा एज काउंट एस ऑन। यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ एज काउंट एस ऑन। इसका मतलब ये होता है ना कि आपका जो एज है इस डेट से काउंट किया जाएगा, यानी कि आपका जो डेट ऑफ बर्थ से लेकर के इस डेट तक अगर आपका मिनिमम एज 18 साल होता है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, और उससे अगर एक दिन भी कम पड़ रहा है तो उसमें आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। सीधे तौर पे मैं बता देना चाहता हूँ, ठीक है ना। मतलब एक दिन भी अगर कम पड़ जाएगा तो उसमें आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। 18 साल से प्लस का एज होना चाहिए तभी जा करके आप अप्लाई कर पाओगे। और मैक्सिमम एज मैंने आपको बता ही रखा है, 40 साल तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ओबीसी के कैंडिडेट 43 साल, एससी एसटी के कैंडिडेट 45 साल, और यहाँ पर अगर वे कैंडिडेट जो कि पीएच हैंडीकैप है वे यहाँ पर 50 साल तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, उनको 10 साल का एज में रिलैक्सेशन देखने को मिलता है, ठीक है ना। जैसा कि आपको मालूम ही होगा कि ये जो भर्ती आती है भारतीय dak_vibhag में, इसमें किसी प्रकार का कोई भी रिटर्न एग्जाम नहीं होता है। 10वीं के परसेंटेज के आधार पर यहाँ पर मेरिट सूची तैयार किया जाता है और आपका सिलेक्शन होता है। और दोस्तों यहाँ पर 1, 2 या 3 मेरिट सूची जारी नहीं किया जाता है, मैं आपको बता रहा हूँ 10 10 12 12 मेरिट सूची जो है जारी किया जाता है। इसलिए अगर आपका पहले मेरिट सूची में नाम नहीं आया तो आप लोग घबराइए मत, दूसरे मेरिट सूची में नाम नहीं आया है तो आप लोग घबराइएगा मत। यहाँ पर आपके पाँचवें में, आठवें में, नौवें में, दसवें मेरिट सूची में भी नाम आ सकता है। जैसे जैसे जो है लिस्टें जारी होती है ना, वैसे वैसे परसेंटेज जो है डाउन होता रहता है, ठीक है ना। वो सारी चीज़ें मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। अगला सवाल ये है छात्रों का कि सर ये बताइए 5 साल पुराना कास्ट सर्टिफिकेट मेरे पास है, ये चलेगा कि नहीं चलेगा? तो दोस्तों डॉक्यूमेंट्स की अगर मैं बात करूंगा ना तो इतना पुराना कास्ट सर्टिफिकेट नहीं चलेगा। मैक्सिमम आपका 6 महीने से पुराना कास्ट सर्टिफिकेट नहीं होना चाहिए। अगर 5 साल, 4 साल, 2 साल अगर पुराना हो गया है तो उसे आप जल्द से जल्द रिन्यूअल करवा लीजिएगा, वो ज़्यादा सही रहेगा। देखिए कास्ट सर्टिफिकेट जो है बार बार नहीं बनता है, उसे आपको रिन्यूअल करना पड़ता है अगर ज़्यादा पुराना हो गया है तो। तो आप जा करके सीएससी सेंटर में जा करके वहाँ से रिन्यूअल करवा लीजिएगा। 5 साल पुराना कास्ट सर्टिफिकेट नहीं चलेगा। और देखिए ऑल डॉक्यूमेंट्स की अगर मैं बात करूंगा तो इसमें मैंने कई बार आपको बताया है कि 10वीं की मार्कशीट सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ती है, उसके अलावा कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा। कास्ट सर्टिफिकेट जनरल कैंडिडेट का नहीं लगता है। उसके अलावा अगर आप OBC, EWS, SC, ST category के अंतर्गत बिलोंग करते हो तो उसमें आपका कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, ठीक है ना। कास्ट सर्टिफिकेट जो है सेंट्रल लेवल का होना चाहिए, स्टेट लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं चलेगा। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, क्योंकि मैक्सिमम कैंडिडेट ऐसे भी है ना जो कि स्टेट लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट बना रखे हैं, आगे चल के प्रॉब्लम हो जाएगी। अभी से आप लोग जो है सेंट्रल लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट बनवा लीजिएगा। उसके अलावा रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट, परमानेंट निवास प्रमाण पत्र आपका लगेगा। उसके अलावा दोस्तों आधार कार्ड कंपलसरी है, आधार कार्ड और हाई स्कूल के अंक तालिका में आपका नाम, father name, date of birth, address वगैरह सब कुछ सही होना चाहिए, किसी प्रकार का मिसमैच नहीं होना चाहिए। उसके अलावा दोस्तों पीएच हैंडीकैप के लिए कहना चाहूँगा कि आपके लिए एक विकलांगता सर्टिफिकेट बनता है, वो बनवा लीजिएगा। सभी कैंडिडेट से कहना चाहूँगा कि मेडिकल सर्टिफिकेट आप लोग जरूर बनवा लीजिएगा, नज़दीक के सिटी हॉस्पिटल से बनता है, ठीक है ना। और पासपोर्ट साइज रंगीन फोटो आपके लिए चाहिए, ठीक है ना। बस इतने सारे डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, उसके अलावा कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं लगेगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप लोग तैयार करवा लीजिएगा अगर तैयार नहीं है तो, क्योंकि इसी महीने के 12 से 15 जून तक में आपको जो है इस नई भर्ती का नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा और इसके 2 से 3 दिन के बाद इसका ऑनलाइन आवेदन भी पूरी तरीके से स्टार्ट हो जाएगा। देखिए काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं ना जो कि मुझसे कहते हैं कि सर आप gds पर इतना ज़्यादा वीडियो क्यों बनाते हो। देखिए दोस्तों मैं शुरुआत से वीडियो जो है बना ही रहा हूँ, उसमें काफ़ी सारे कैंडिडेट ऐसे हैं ना जो कि मुझसे रेगुलर जुड़े हुए हैं। और यार मेरे वीडियो बनाने से अगर 10 लोगों का भी ज्वाइनिंग हो जाता है gds की आने वाली नई भर्ती में, तो मेरा वीडियो बनाना सफल हो जाता है। इसलिए मेरा काम क्या है, मार्गदर्शन करना, सही रास्ता आपको दिखाना। बस आप लोग थोड़ा सा मुझ पर भरोसा कीजिएगा। इसलिए कहता हूँ कि चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी डाल रखा है, वहां से आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और देखिए केवल gds ही नहीं, gds के अलावा और भी जितनी भी भर्तियां आती हैं उस वीडियो को भी आप लोग देखा कीजिए यार, उसमें भी आप लोग ट्राई किया कीजिए। अगर gds में नहीं होता है तो अदर वैकेंसीज में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। देखिए आप लोग मुझसे एक वादा कीजिए कि 2024 में हाँ सर मैं एक सरकारी नौकरी लेकर के रहूँगा। आप लोग मुझसे प्रॉमिस कीजिए और ये कमेंट में लिखिए कि हाँ सर 2024 में मैं एक सरकारी नौकरी लेकर के रहूँगा। और मैं आपको गारंटी देता हूँ, जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ चीज़ें ना, अगर मुझे आप फॉलो करोगे, फॉलो करोगे अच्छी तरीके से तो मैं गारंटी लेता हूं कि आपको भारतीय dak Vibhag में नौकरी लगने से कोई भी नहीं रोक सकता है, 100% आपकी नौकरी लगेगी। लेकिन देखिए यहाँ पर कुछ शर्त भी है कि आपके परसेंटेज भी ठीक ठाक होने चाहिए। अगर आप कहोगे कि सर मेरे 40% मार्क्स हैं, मैं भारतीय dak Vibhag में नौकरी करना चाहता हूँ, तब तो नहीं हो पाएगा ना यार। कम से कम अगर आपके sixty five seventy percent plus marks हैं तो आप भारतीय dak Vibhag में नौकरी कर सकते हो, आपका सिलेक्शन हो सकता है। बस जिस प्रकार से चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ उस चीज़ को आप लोग अमल करते रहिएगा, ठीक है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल यह है कि सर ये बताइए 10वीं में कितने परसेंट अंक होने चाहिए जिससे कि मेरा सिलेक्शन हो सकता है। तो दोस्तों देखिए ये डिपेंड करता है कि आप किस डिवीजन से, किस सर्कल से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, आपकी कैटेगरी क्या है और आपने पोस्ट प्रेफरेंस जो है किस हिसाब से चूज़ किया है। देखिए पोस्ट प्रेफरेंस को लेकर के मैंने एक बार सेपरेटेड वीडियो बनाया था, अगर ये वीडियो आपने नहीं देखा है अभी तक तो इस वीडियो को जरूर से जरूर जा करके देखें। इसमें मैंने बताया है कि अगर आपके कम परसेंट भी मार्क्स होंगे तो इसमें भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। तो जैसे कि अगर मान लीजिए कि आप नॉर्थ ईस्ट से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हो, ठीक है ना। पिछली बार क्या हुआ था, नॉर्थ ईस्ट में बच्चों का बावन परसेंट, चौवन परसेंट, फिफ्टी नाइन परसेंट में भी सिलेक्शन हुआ था। उसके अलावा अगर आप मान लीजिए कि साउथ इंडिया से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हो तो साउथ इंडिया में सभी लोग फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जो साउथ के रीजन के लोग हैं ना, वही वहाँ से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ का लोकल लैंग्वेज आपको मालूम है अलग है। और अगर आप हिंदी भाषी क्षेत्र से आते हो, जैसे हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, तो दोस्तों मैं रिकमेंड करूँगा कि इन स्टेट से आप लोग बिल्कुल भी फॉर्म को अप्लाई मत कीजिएगा। यहाँ का जो कट ऑफ जाएगा ना वो 99 और 100% कट ऑफ जाएगा। जितने भी बच्चे हरियाणा, पंजाब, उसके अलावा उत्तराखंड, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश से मुझे देख रहे हैं, उनसे मैं कहना चाहूँगा कि आप सभी लोग, मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि किस डिवीजन से किस सर्कल से आपको फॉर्म को अप्लाई करना चाहिए जिससे कि आपका सिलेक्शन हो सकता है। उस वीडियो को जा करके आप लोग देखिए, अगर नहीं देखे हैं तो वो आपके लिए जो है बहुत ही इंफॉर्मेटिव वीडियो है, बहुत ही ज़्यादा वैल्यूबल वीडियो है। मैंने वहाँ पर डिवीजन के नाम तक बता दिए हैं कि इस डिवीजन से आप लोग फॉर्म को अप्लाई करोगे ना तो आपके सिलेक्शन के चांसेस हैं। लेकिन देखिए ये जो हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया, उसके अलावा हिमाचल प्रदेश हो गया, दिल्ली हो गया, यहाँ से आप लोग फॉर्म को अप्लाई मत कीजिएगा। यूपी के कुछ ऐसे डिवीजन है, वहाँ से आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, वहाँ से आपका कट ऑफ कम जाएगा। उसके अलावा राजस्थान के कुछ ऐसे डिवीजन है, वहाँ से भी आपको फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। झारखंड, छत्तीसगढ़ के कुछ ऐसे डिवीजन के नाम मैंने उस वीडियो में बताया था, वहाँ से अगर आपको फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपके कम परसेंट में भी सिलेक्शन हो जाएगा। यानी कि कहने का मतलब ये है कि अगर कम से कम अगर आपके सेवेंटी परसेंट प्लस मार्क्स होंगे ना तो दोस्तों आपके चांसेस है कि आपका नाम जो है आ जाएगा। अगला सवाल यह है कि सर ये बताइए, एक राज्य का जो कैंडिडेट है वो दूसरे राज्य में आवेदन कर सकता है कि नहीं अप्लाई कर सकता है? दोस्तों आप लोग आराम से आवेदन कर सकते हो, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन देखिए अगर आप हिंदी भाषी क्षेत्र के अंतर्गत आते हो ना तो आप हिंदी भाषी क्षेत्र में ही अप्लाई कर पाओगे, उसी सर्कल से फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे, ठीक है ना। जैसे अगर आप हरियाणा पंजाब के रहने वाले हो और आप चाहते हो कि मैं गुजरात से अप्लाई कर दूँ, असम से अप्लाई कर दूँ, अरुणाचल प्रदेश से अप्लाई कर दूँ, तो ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि वहाँ का लोकल लैंग्वेज जो है अलग है और आपके लोकल लैंग्वेज अलग है। आपकी दसवीं के मार्कशीट में जो सब्जेक्ट पढ़ा है ना लोकल लैंग्वेज के रूप में, वही लोकल लैंग्वेज के एरिया में आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि दसवीं के मार्कशीट में अगर हिंदी पढ़ा है तो आप हिंदी भाषी क्षेत्र से ही अप्लाई करोगे, दूसरे स्टेट से आप लोग फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हो। देखिए यहाँ पर हिंदी भाषी जितने भी क्षेत्र हैं, जैसे कि टोटल चौदह हिंदी भाषी राज्य हैं, वहाँ से आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। हरियाणा पंजाब के जो कैंडिडेट हैं वे उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उसके अलावा दिल्ली, है ना, इन सभी राज्यों से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है, बशर्ते है कि हिंदी भाषी क्षेत्र होना चाहिए, ठीक है ना। इस चीज़ को आप लोग ध्यान दीजिएगा। अगला सवाल यह है कि सर ये बताइए कोविड नाइन्टीन के टाइम पे प्रमोट किए गए स्टूडेंट का सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, वे बच्चे अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं अप्लाई कर सकते हैं? तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं यहां पर किसी प्रकार का कोई भी दिक्कत नहीं है। और मुझे समझ में नहीं आता है कि यार इस प्रकार के सवाल आप लोग क्यों पूछते हो। यार कोविड नाइन्टीन पे वे बच्चे जो कि प्रमोट किए गए हैं, क्या वे स्टूडेंट नहीं है क्या, क्यों नहीं अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। और मैं आपको बता रहा हूँ कि कोविड नाइन्टीन के टाइम पर जो बच्चे प्रमोट किए गए हैं ना, उनको भारतीय dak Vibhag की इस नई भर्ती में सबसे ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा, सबसे ज़्यादा फायदा होगा, क्योंकि उनके परसेंटेज अच्छे हैं, वे अप्लाई भी करेंगे और उनको नौकरी भी उनको मिलेगी। तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है कि आप अप्लाई नहीं कर पाओगे, आपका सिलेक्शन नहीं होगा, ये सब बिल्कुल झूठी बातें हैं। आप लोग आसानी से अप्लाई कर सकते हो और आपका सिलेक्शन भी हो सकता है अगर मेरिट सूची में अगर आपका नाम आएगा तो, ठीक है ना।
सातवां सवाल यह है कि सर ये बताइए, फर्जी अंक तालिका से dak Vibhag में नौकरी मिल सकती है कि नहीं मिल सकती है? मतलब हद हो गई यार सवाल पूछने की। हाँ, इस तरह से भी सवाल बच्चे पूछ रहे थे कि सर ये बताइए, फेक सर्टिफिकेट बना करके dak Vibhag में मैं नौकरी ले सकता हूँ कि नहीं ले सकता हूँ। दोस्तों मैं आपको बता रहा हूं कि इस वक्त फेक सर्टिफिकेट का जो गिरोह है पूरी तरीके से एक्टिव हो चुका है, सक्रिय हो चुका है। वहां पर आपसे कहा जाएगा कि आप दो लाख रुपए दे दीजिएगा, मैं आपको 99% का जो है हाई स्कूल हाई स्कूल का मार्कशीट सर्टिफिकेट बना करके दे दूंगा। दोस्तों उनके चक्कर में बिल्कुल भी नहीं पड़ना है, ऐसे दलालों के चक्कर में, ऐसे चोरों के चक्कर में बिल्कुल भी नहीं पड़ना है। नहीं तो होगा क्या कि भारतीय dak Vibhag में आपको नौकरी तो नहीं मिलेगी, लेकिन आप पर कानूनी कार्रवाई जरूर हो जाएगी और आप जेल भी चले जाओगे। क्योंकि आपने डिजी लॉकर का नाम सुना है ना, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे डिजी लॉकर के माध्यम से आपका क्या होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा, जिससे कि वे कैंडिडेट जो कि जिनके पास फेक सर्टिफिकेट है, फेक डॉक्यूमेंट्स है ना, वे पकड़े जाएंगे और उनकर उन पर कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। इसलिए आप इन सब के चक्कर में बिल्कुल मत रहिएगा, आपके दो लाख ढाई लाख रुपए भी चले जाएंगे और आपको कोई नौकरी भी नहीं मिलेगी, सीधे आप जेल जाओगे। इसलिए जो सही तरीका है, जेन्युइन जेन्युइन तरीका है, उसे इख्तियार करके आप जो है भारतीय dak Vibhag में नौकरी कर सकते हो। इन सब दलालों के चक्कर में आप लोग बिल्कुल भी मत पड़िए। अगला सवाल यह है कि सर ये बताइए, एक बार में दो स्टेट से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं अप्लाई कर सकते हैं? दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, एक बार में आप दो स्टेट से फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हो। एक बार में आप केवल एक ही स्टेट से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, एक ही सर्कल को चूज कर सकते हो। ठीक है, नवा सवाल यह है कि सर ये बताइए, पोस्ट प्रेफरेंस किस प्रकार से देना चाहिए और ये क्यों जरूरी है? तो दोस्तों इस पर अगर मैं सेपरेटेड वीडियो बनाने लगा ना तो ऑलरेडी वीडियो लंबा हो चुका है और भी वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इसके रिगार्डिंग में मैंने सेपरेटेड वीडियो ऑलरेडी बना रखा है, वो वीडियो जा करके देखिए, इस वीडियो को जा करके आप लोग देखिए, सारी जानकारी आपको इसमें मिल जाएगी। इसमें मैंने आपको बताया है कि अगर आपके कम परसेंट मार्क्स होंगे तो भी आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो सकता है। उसके अलावा देखिए नोट पॉइंट में मैंने यहाँ पर कुछ चीज़ें लिख रखी है, जैसे कि अगर आप हरियाणा, पंजाब, दिल्ली, उत्तराखंड या फिर आंध्र प्रदेश से आते हो ना, तो दोस्तों आपको इन स्टेट से बिल्कुल भी फॉर्म को अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पर 99 और 100 परसेंट का कट ऑफ दोबारा जाएगा, ठीक है ना। इसलिए आप लोग इस स्टेट को छोड़ करके दूसरे स्टेट से फॉर्म को अप्लाई कीजिए, जैसे कि राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, इन सभी स्टेट से आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर जो है कट ऑफ थोड़ा कम जाएगा तो वहाँ से आपके सिलेक्शन हो सकते हैं, ठीक है ना। और बाकी ये सारे बेसिक डिटेल है, इसके बारे में मैं क्या ही जानकारी दूं, ये सारी चीज़ें आप जानते ही होंगे कि फीस की अगर मैं बात करूंगा तो इस gds के आने वाली नई भर्ती में अगर आप जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अंतर्गत आते हो तो आपका सौ रुपये लगेगा। S C, S T, P H handicap हो तो कोई पैसा नहीं लगेगा। सैलरी की अगर मैं बात करूंगा तो बीपीएम कैंडिडेट के लिए यहाँ पर अट्ठारह हज़ार पाँच सौ रुपये उनको दिया जाता है। उसके अलावा अगर आप एबीपीएम या फिर डाक सेवक के अंतर्गत आते हो तो आपको सोलह हज़ार दो सौ रुपये यहाँ पर सैलरी दिया जाएगा। आप gds की नई भर्ती में अगर आपका सिलेक्शन होता है तो इसमें किसी प्रकार का कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होता है, दसवीं के परसेंटेज के आधार पर आपका मेरिट सूची तैयार किया जाता है और ऑल इंडिया के मेल और फीमेल कैंडिडेट के लिए ये वैकेंसी निकाली जाती है। देखिए दोस्तों, कोई भी वैकेंसी छोटी या बड़ी नहीं होती है। ये मत सोचिएगा कि सैलरी इसमें कम है तो इसमें मैं अप्लाई नहीं करूँगा और इसमें मैं नौकरी नहीं करूँगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इस वक्त का जो समय चल रहा है ना, वो बहुत ही कंपटीशन का दौर चल रहा है यार। तो आप लोग एक सरकारी नौकरी हासिल कर लीजिए जितनी जल्दी से जल्दी हो सके। ये मत देखिए कि कौन सी नौकरी छोटी है, कौन सी नौकरी बड़ी है। एक सरकारी नौकरी मिल जाएगी ना, उसके बाद आप प्रमोशन इसमें भी ले सकते हो और ऊंचे पद पर जा सकते हो, जिससे कि आपकी आपकी सैलरी भी बढ़ेगी और आपको सारी की सारी सुविधाएं भी दी जाएंगी। दोस्तों आपको इस वैकेंसी के रिगार्डिंग में किसी प्रकार का कोई भी डाउट हो, कोई भी सवाल हो ना, तो कमेंट सेक्शन खुला है, आप लोग कमेंट कर सकते हो, मैं इसका रिप्लाई भी देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। वीडियो थोड़ा सा लंबा हो चुका है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, लेकिन देखिए सारी जानकारी देने में वीडियो लंबा हो ही जाता है, मैं उसके लिए क्या ही कर सकता हूँ। तो दोस्तों यही सारा सब कुछ जानकारी देना था। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी फिर मिलूंगा किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।